Namskar dosto, ramkailash दोस्तों, pratapgarh blogs में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा नामधारी सीड्स ns 1155 जो मटर का सीड्स है, बीज है। हम दोस्तों इस नामधारी सीड्स ns 1155 का लगभग पाँच वर्षों से खेती कर रहे हैं और ये पौधा दोस्तों आप देख पाएंगे कितने दिन का हुआ है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसमें पैदावार किस तरह से है, फूल कितने दिन में लग जाते हैं, फलियां कितने दिन में तैयार हो जाती हैं, सबको दोस्तों आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक कर दें। ऐसा ही वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट जरूर करें। अगर दोस्तों हम बात करते हैं नामधारी सीड्स ns 1155 मटर का सीड्स है जो peas है, तो ये दोस्तों काफ़ी बढ़िया इसमें लंबी फलियां लगती हैं मटर में और पैदावार में भी काफ़ी बढ़िया है। ये जो आप पौधे देख रहे हैं इसकी बुआई दोस्तों हम 24 अक्टूबर को किए थे। आज दोस्तों 15 नवंबर चल रहा है, यानी ये लगभग 22 से 23 दिन हो चुका है। और देख लीजिए किस तरह से इसका ग्रोथ है, बढ़िया ग्रोथ है इसका। अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि ये कितने दिन में ये जो है पूरी तरह से जो इसमें फूल आना स्टार्ट हो जाता है, तो वहाँ पर दोस्तों देखा जाता है कि अपने खेत पर भी डिपेंड करता है, आपकी खेत की मिट्टी कैसी है, मतलब अच्छी तरह से मिट्टी बना है, नमी सब कुछ अगर ठीक ठाक है तब समझ लीजिए ये 40 से 42-45 दिन के अंदर अंदर नामधारी सीड्स ns 1155 मटर जो है फूल इसके अंदर आना स्टार्ट हो जाता है। अगर हम बात करते हैं कि इसमें जो है फलियां कितने दिन में आती हैं, तो दोस्तों इसमें फलियां जो हैं जल्दी आ जाती है, लगभग 80 से 85 दिन का समय लग जाता है। और हमारे जो इसका पौध होता है बहुत बढ़िया से इसमें फलियां लगती हैं। फलियां जो भी लगती भी हैं काफ़ी लंबी होती हैं, जो मार्केट में इसकी वैल्यू होती है। एक फली में लगभग दोस्तों देखा गया है कि 9 दाने 10 दाने देखने को मिलता है और दाने भी काफ़ी अच्छे होते हैं। जो पटपर हो जाती हैं मटर, इसमें पटपर भी आपको कम देखने को मिलेंगी। जो भी फलियां लगेंगी मोटी लगेंगी और ज़्यादा उसमें वजन आई रहेगा। इससे क्या है कि हमारे जो भी किसान अगर इस नामधारी सीड्स ns 1155 की खेती करेगा उससे बढ़िया से बेनिफिट होगा, बढ़िया से इसमें उनको उसको जो है बेनिफिट दिखाई देगा और ज़्यादा पैदावार होता है। अभी इसमें दोस्तों लगभग 22 से 23 दिन हो गया है, अभी और इंतज़ार करना पड़ेगा, जल्दी इसमें फलियां फूल आएंगे, उसके बाद फलियां तैयार हो जाएंगी। अब नेक्स्ट वीडियो दोस्तों हम बनाऊंगा जब ये फलियां आ जाएंगी। अभी गिनती दोस्तों किया जा रहा है कितने तारीख को हम जो इसकी बुआई किए थे, अब कितने दिन में इसमें फूल जो है आ जाते हैं, ये भी दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को ज़रूर दिखाएंगे। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।